Current affair MCQ start करने से पहले हम लोग एक पांच क्वेश्चन का टेस्ट लेते हैं। तो पांच क्वेश्चन जो है इनको आप अटेम्प्ट करिए कमेंट सेक्शन में। जो लोग इस चैनल पर नए आए हैं, अगर उन्हें नहीं आता है तो छोड़ दीजिए, अगर आता है तो वीडियो को पॉज करिए और वीडियो को पॉज करने के बाद आप इन क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। तो पहला क्वेश्चन है, which organisation published global financial system report. Second question है, Hindu growth rate is related to. Third question is, Pradhan Mantri Kisan Maandhan Yojana launched under which ministry. और इसका फोर्थ क्वेश्चन है, an era of darkness the British empire in India written by. Fifth question है इसका, what is the strike range of the land attack version of BrahMos supersonic cruise missile. तो इन पांच क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करने की कोशिश करें, नहीं आता तो कोई बात नहीं, छोड़ दीजिए, लेकिन आता है तो जरूर अटेम्प्ट करिए, ठीक है। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं फर्स्ट क्वेश्चन पर। पहला क्वेश्चन है, how many members are there in Asian infrastructure investment bank. तो पहला इसका मतलब कितने मेंबर्स हैं एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक में। तो इसमें प्रेजेंट टाइम पर जो मेंबर की संख्या है वो है 97। अब आप पूछें एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक क्या है, तो थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं कि एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में। देखिए, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक एक इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन है और जिसका एम है कि हम सोशल और इकोनॉमिक आउटकम्स को इम्प्रूव करें विद इन एशिया। इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? तो 25 दिसंबर 2015 को इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। और जब इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था तो इसके फाउंडिंग मेंबर थे 57, लेकिन प्रेजेंट टाइम पर इसके मेंबर्स की संख्या कितनी है? 97। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? बीजिंग में। अच्छा, प्रेजेंट टाइम पर जो इसके प्रेसिडेंट हैं जिनका नाम है जी लिंक्विन, और जी लिंक्विन जो है प्रेजेंट टाइम पर चाइना के फाइनेंस मिनिस्टर हैं। तो I hope आपको समझ में आया होगा, यानी Aiib के बारे में, एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक के बारे में। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेकंड है, defence minister Rajnath Singh inaugurated the road link from Dharchula in Uttarakhand to Lipulekh. आपको स्पेस बॉर्डर बताना है, तो इसका सही जवाब है क्या? चाइना। थोड़ा सा हम लोग इसको मैप के हिसाब से देखते हैं। देखिए यहाँ पर जो उत्तराखंड है, ये है उत्तराखंड, और उत्तराखंड का जो ये बॉर्डर है वो चाइना के साथ शेयर हो रहा है। तो ये वाला जो एरिया है ये है लिपुलेख, और यहाँ पर ये नेपाल के साथ थोड़ा सा एरिया लगता है, ये है धारचूला, ठीक है। तो लिपुलेख पास जो है उत्तराखंड में जो है चाइना से जोड़ता है। तो यहाँ पर हम रोड बना रहे हैं, ठीक है, इस जगह पर हम रोड बना रहे हैं। तो रोड आप यहाँ पर क्यों बना रहे हैं? ताकि इन फ्यूचर हमारा बॉर्डर पर अगर कभी भी इक्विपमेंट सप्लाई की जरूरत हो तो हम वहां पर उसको इजीली पहुंचा सकें। इसका एम ये है। इस रोड को बना कौन रहा है? तो इस रोड को एक ऑर्गेनाइजेशन बना रही है जिसका नाम है बीआरओ। बीआरओ का फुल फॉर्म है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, जिसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था इन 1960 में।
और ये बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसमें एक चीज याद रखिएगा, ये कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आती है, तो ये आती है डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर, ये याद रखिएगा, ठीक है। कौन से मिनिस्ट्री के अंदर आती है? डिफेंस मिनिस्ट्री के अंदर। चलिए बढ़ते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्ड है, Which bank has reduced the MCL, uh, marginal cost of funds based lending rate MCLRs linked to repo rate by up to fifty, 15 basis point? तो सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि एमसीएलआर क्या है। देख-, देखिए, एमसीएलआर का मतलब होता है यानी जब कोई भी बैंक, कोई बैंक है मान लो, और अगर वो बैंक किसी भी कस्टमर को यानी जिस लेंडिंग रेट पर देता है उसका एक बेस पॉइंट होता है जिसको हम लोग एमसीएलआर कहते हैं। मान लो जिस रेट पर लोन दिया है उसको हम लोग एमसीएलआर कहते हैं। तो इसको रिड्यूस किया है 15 बेसिस पॉइंट। किसने? इसका सही जवाब है एसबीआई ने। अब आप पूछ सकते हैं क्यों? क्योंकि आरबीआई जो है वो आरबीआई क्या करता है, वो बैंकों को लोन देता है, बैंकों को लोन देता है और वो लोन किस रेट पर देता है? रेपो रेट पर। तो ये रेपो रेट एमसीएलआर से लिंक होता है, यानी ये रेपो रेट जो है लिंक होता है किससे? एमसीएलआर से। तो अगर रेपो रेट आरबीआई रिड्यूस करता है तो बैंकों को भी एडवाइस दी जाती है कि वो अपनी एमसीएलआर में कटौती लाएँ, ठीक है। तो आई होप आपको ये समझ में आया होगा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 4 है, Telangana has imposed how much fine for not wearing mask in the public place. यानी तेलंगाना ने अभी हाल ही में कितना फाइन इम्पोज किया है? तो इसका सही जवाब है 1000 रुपीज, यानी एक हजार रुपए जो है फाइन इम्पोज किया है अगर आप मास्क नहीं पहन रहे हैं। तो मास्क पहनना बहुत जरूरी है। आप अगर किसी भी पब्लिक प्लेस पर जाते हैं तो मास्क जरूर पहन के जाइए, ठीक है। और केवल रुमाल वगैरह लपेटिएगा नहीं, सिर्फ मास्क पहन के जाइए अच्छे से। चलिए हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर 5 है, when was the Red Cross Society formed? तो इसका सही जवाब है 1863। देखिए रेड क्रॉस सोसाइटी के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। एक पर्सन जिनका नाम आप याद रख सकें तो ठीक है, नहीं याद रखें तो कोई बात नहीं, जिनका नाम है हेनरी डुनांट, यानी इनका नाम है हेनरी डुनांट। ये एक स्विस पर्सन थे और जो है जिन्होंने 1859 में जब 1859 में जब इटली और ऑस्ट्रिया के बीच में वॉर चल रहा था तो वहाँ पर इन्हें सोल्जर्स की मदद करने के लिए लोकल लोगों को इकट्ठा किया था। तो उसके बाद एक मांग उठने लगी थी कि एक ऐसा इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन बनाया जाए जो डिजास्टर के टाइम पर या किसी भी इमरजेंसी के टाइम पर लोगों की जो है मदद कर सके। तो इसका फॉर्म हुआ था कब? 1863 में। एक चीज और बताइएगा आप कि इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी कब फॉर्म हुई थी? ठीक है, इंडियन रेड क्रॉस सोसाइटी कब फॉर्म हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, इसको कमेंट सेक्शन में मेंशन करिए। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ और क्वेश्चन नंबर हमारा सिक्स है, Who is the national goodwill ambassador United Nations Environment Programme? यानी अभी हाल ही में नेशनल गुडविल एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो नेशनल गुडविल एम्बेसडर बनाया गया है किसको? दिया मिर्जा को। थोड़ा सा कंटेक्स्ट के बारे में हम लोग जान लेते हैं। कंटेक्स्ट क्या है? दिया मिर्जा को यानी नेशनल गुडविल एम्बेसडर इसलिए बनाया गया है ताकि वो ज्यादा से ज्यादा लोगों को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के बारे में अवेयर कर सके। अब आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का मतलब ये है, यानी हम एक ऐसा डेवलपमेंट करें जो फ्यूचर में हमारे रिसोर्सेस को सस्टेनेबल यूज के लिए बनाया जा सके, यानी रिसोर्सेस को हम सस्टेनेबल यूज कर सके इन फ्यूचर। ठीक है, अब थोड़ा सा हम लोग जान quality, action on air quality और ग्लोबल एनवायरमेंट आउटलुक लिखे दे रहा हूं, action, action on air quality, air quality and global environment outlook report. ठीक है, तो यूएनईपी के द्वारा जारी की जाती है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा सेवन है। क्वेश्चन नंबर सेवन है, यानी when does the UN mark time of remembrance and reconciliation for those who lost their lives during the Second World War? यानी टाइम ऑफ रिमेम्बरेंस क्यों मनाया जाता है? सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जिन लोगों ने अपनी जानें खो दी उनकी याद में time of remembrance and reconciliation ये मनाया जाता है। तो ये कब मनाया जाता है? आठ से नौ मई को। ठीक है, तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है, Coir board signed MOU with space for setting up centre of excellence for the coir applications. यानी कोर बोर्ड के बारे में थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। यानी कोर का मतलब क्या है? आप अपने घर में जूट से संबंधित, यानी जूट आपने देखा होगा, इससे बने हुए प्रोडक्ट, ठीक है, यानी इससे बने हुए प्रोडक्ट आप यूज करते होंगे या आपने देखा होगा। तो यानी कोर बोर्ड जिसने अभी हाल ही में एक एग्रीमेंट किया है किसके साथ? आईआईटी मद्रास के साथ। क्यों किया है? क्योंकि यहाँ पर सेंटर ऑफ एक्सीलेंस एस्टैब्लिश किया जा सके। सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का मतलब क्या है? यानी कोई ऐसा सेक्टर जहां पर हम रिसर्च कर सकें और रिसर्च करने के बाद हम कुछ नए इनोवेटिव आइडिया जो है प्रोड्यूस करें, जिसका मोटिव होता है ताकि हम उसका प्रोडक्शन बढ़ाएं और उसकी कॉस्ट को रिड्यूस करें। तो इसका मतलब होता है सेंटर ऑफ एक्सीलेंस। देखिए कोर जो है जूट अगर हम बात करें तो इंडिया और श्रीलंका पूरे वर्ल्ड का लगभग 80 टू 90 परसेंट जो है कोर प्रोड्यूस करते हैं, जिसमें से इंडिया जो अपना 50 परसेंट कोर का प्रोडक्शन वो कोकोनट से करता है। ठीक है, तो इसका सही जवाब आप याद रखिएगा आईआईटी मद्रास। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है, which type of bank come under the SARFAESI Act according to Supreme Court. सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं सरफेसी एक्ट के बारे में। सरफेसी एक्ट का फुल फॉर्म होता है यानी Securitisation and Reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest Act. थोड़ा सा मैं यहां लिख देता हूं, Securitisation and Reconstruction reconstruction of Financial Assets and Enforcement of Security Interest Act. तो ये कब फॉर्म हुआ था? 2002 में। इसका, इसके पीछे एक मोटिव था ताकि बैंक, बैंक जो है अपना पुराना डेप्ट, यानी बैंक ने अगर किसी को लोन दिया है, मान लीजिए किसी को लोन दिया है तो वो लोन इजीली रिकवर हो सके। मान लीजिए कोई पर्सन ऐसा है जो लोन नहीं दे रहा है तो बैंक क्या करते हैं, उसकी सिक्योरिटी को बेचकर अपनी लोन की भरपाई, मतलब अपने जो है असेट्स की रिकवरी करते हैं। ठीक है, आप ये कमेंट सेक्शन में मैंने सरफेसी एक्ट जब स्टैब्लिशमेंट हुआ था तो वो कौन सी कमेटी पर स्टैब्लिश हुआ था, कौन सी कमेटी की सिफारिश पर स्टैब्लिश हुआ था। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेंथ है, <clears throat> Who launch smartphone to fight COVID nineteen, यानी कौन सा ऐप अभी लॉन्च किया गया है महाकवच, और ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? तो इसका सही जवाब है यानी नासिक म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा। <coughs> सॉरी, नासिक म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन के द्वारा। तो महाकवच जो ऐप है वो क्या करेगा, ये जो है यानी जो क्वारंटाइन में जो पेशेंट है वो पेशेंट उनको हम जो है ट्रेस कर सकें कि वो किसी के संपर्क में तो नहीं आ रहे, इसके लिए जो है महाकवच ऐप को लॉन्च किया गया है। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 11 है हमारा, Where is the International Energy Agency headquarters, यानी इसका हेडक्वार्टर कहां पर है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। देखिए इसका हेडक्वार्टर है पेरिस में और इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ था इन 1974 में। अच्छा, ये जो है एक रिपोर्ट पर रिप्रेजेंट करती है, पब्लिश करती है, जिसका नाम होता है Global Energy Outlook Report. Global Energy Outlook Report. चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
Where is 12? Yes, Government of India and the Asian Infrastructure Investment Bank signed an agreement for COVID-19 emergency response and health system preparedness project. तो अभी हाल ही में एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक ने जो है कोविड नाइनटीन पर कितना इमरजेंसी फंड दिया है? तो इसका सही जवाब है 500 मिलियन डॉलर्स। ठीक है, तो अभी एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट के बारे में हम लोग पहले क्वेश्चन में देख चुके हैं। तो चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा थर्टीन है। थर्टीन है, what is the theme of world migratory bird day? तो वर्ल्ड माइग्रेटरी बर्ड डे जो है कब मनाया गया था? वो मनाया गया, मनाया जाता है हर साल 9 मई को, फ्रॉम 2006, 2006 से हर साल माइग्रेटरी बर्ड डे मनाते हैं ताकि हम माइग्रेटेड बर्ड को यानी, अ, कंजर्व कर सकें। तो इसका थीम क्या है इस साल का? इस साल का थीम है बर्ड्स कनेक्ट अवर वर्ल्ड। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर हमारा 14 है। अ, 14 क्वेश्चन, हाँ, ministry of defence signed a contract with the space यहाँ पर to modernise the infrastructure of 37 airfield of Indian air force. यानी हम इंडियन एयरफोर्स के जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको हम लोग मॉडर्नाइज करने के लिए किसके साथ हमने ये एमओयू किया है, मतलब एग्रीमेंट किया है। तो इसका सही जवाब है टाटा पावर सेट। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15, क्वेश्चन नंबर 15 है, which state bans the manufacture, storage, sale of pan masala containing the magnesium carbonate for 1 year? तो इसका सही जवाब है क्या? यानी झारखंड। ठीक है, तो ये है आज के 15 क्वेश्चंस। अब हम लोग डिस्कस कर लेते हैं वो 5 क्वेश्चन जो मैंने आपको टेस्ट में दिए थे। ठीक है, तो सबसे पहला जो क्वेश्चन था, क्या क्वेश्चन था आपको याद है? देखिए इसका पहला क्वेश्चन था which organisation published, uh, publish global financial system report. तो देखिए इसका जवाब है, सही जवाब BIS। BIS का फुल फॉर्म होता है बैंक फॉर इंटरनेशनल सेटलमेंट। तो बैंक फॉर इंटरनेशनल सिस्टम जो है सेटलमेंट, ये जो है ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम रिपोर्ट जारी करता है। अच्छा, इसका एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ था? इन 1930 में। इन 1930 में इसका एस्टैब्लिशमेंट हुआ था। और बीआईएस का मोटिव क्या है कि हम पूरे इंटरनेशनल लेवल पर बैंकिंग सुपरविजन को बढ़ावा दें। फिर से मैं बोल रहा हूं, किसको बढ़ावा दें? बैंकिंग सुपरविजन को बढ़ावा दें, बीआईएस। और इसका जो है हेडक्वार्टर है कहां पर? बेसल्स में, यानी स्विट्जरलैंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन था हमारा, हिंदू ग्रोथ रेट किससे रिलेटेड है? तो देखिए हिंदू ग्रोथ रेट रिलेटेड है किससे? जीडीपी से। ये मैंने इसलिए पूछा क्योंकि हिंदू ग्रोथ रेट जो है नाइनटीन फिफ्टी से, यानी इंडिया में 1950 से और 1980 के बीच में जो एवरेज जीडीपी की ग्रोथ रेट रही है उसको नाम दिया गया है <coughs> सॉरी हिंदू ग्रोथ रेट। तो हिंदू ग्रोथ रेट जो है 1950 से 1980 के बीच में एवरेज जीडीपी की ग्रोथ रेट को नाम दिया गया है। और ये नाम किसके द्वारा दिया गया है? तो नाम दिया गया है प्रोफेसर राजकृष्ण के द्वारा। ठीक है, किसके द्वारा? प्रोफेसर राजकृष्ण के द्वारा। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन है प्रधानमंत्री किसान मानधन योजना लॉन्च अंडर विच मिनिस्ट्री? तो इसका सही जवाब है ministry of agriculture and welfare. अच्छा, इसमें है क्या? यानी एक ऐसी स्कीम जो 18 से 40 साल के, यानी कोई भी फार्मर्स पचपन रुपए से लेकर दो सौ रुपए के बीच में, पचपन रुपए से लेकर दो सौ रुपए के बीच में अपना जो है एक पेंशन में, पेंशन फंड में जमा कर सकते हैं। और 60 साल के बाद यानी किसानों को क्या दी जाएगी? पेंशन, एटलीस्ट कितना, यानी थ्री थाउजेंड रुपीज। तो ये है किसान मानधन योजना। चलिए हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर हमारा फोर था, an era of darkness the British empire in India written by, तो इसका सही जवाब है शशि थरूर। ठीक है, शशि थरूर जो है प्रेजेंट टाइम पर लोकसभा के एक मेंबर हैं, जो आते हैं किस मेरे कॉन्स्टिट्यूंसी से, तो ये आते हैं तिरुवनंतपुरम से। नेक्स्ट है what is the strike range, strike range land attack versions of BrahMos supersonic cruise missile, तो इसका सही जवाब है यानी 290 किलोमीटर्स। ब्रह्मोस में एक सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है। सुपरसोनिक का मतलब होता है यानी एक ऐसी मिसाइल जो, आ, जो स्पीड ऑफ साउंड है वो स्पीड ऑफ साउंड के लगभग दो से तीन गुना ज्यादा हो, यानी स्पीड ऑफ साउंड जो उससे दो से तीन गुना ज्यादा। अब इसकी स्पीड को हम लोग किसमें लिखते हैं? मैक में। तो मैक जिसकी स्पीड दो से तीन के बीच में होती है उसको हम लोग सुपरसोनिक बोलते हैं। इसका एक सेकेंड वर्जन भी आया है जिसको ब्रह्मोस टू बोलते हैं, और उसका स्पीड है हाइपरसोनिक, यानी पांच से मैक स्पीड पांच से भी उसकी ज्यादा है। तो ब्रह्मोस इसका नाम जो है वो नाम किस लिए पड़ा? तो ब्रह्मोस इसलिए नाम पड़ा यानी इंडिया की ब्रह्मपुत्र रिवर और रसिया की मास्कोवा रिवर के जो है उस पर इसका नाम ब्रह्मोस रखा गया। ये सुपरसोनिक एक क्रूज मिसाइल है। क्रूज मिसाइल का मतलब होता है यानी जो अपने टारगेट को यानी इस रेंज में हिट करेगी, यानी जैसे मान लो यहाँ से मिसाइल फायर की गई, उसके बाद 90 डिग्री का एंगल बनाते हुए एक ब्रह्मोस मिसाइल जो है वो टारगेट को हिट करती है। तो आज की वीडियो में इतना ही, ठीक है। थैंक यू और अपना ख्याल रखिए। धन्यवाद।